गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो मैं मंजू नालंदा आप सभी का स्वागत करती हूँ। ये देखिए जी आप लोग देख सकते हैं भर भर के मटर बहुत ज़्यादा लगे हैं। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आजकल भाई पहाड़ों पर मटर का सीज़न शुरू हो गया है। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी कच्चे हैं, लेकिन आज हमारे मटर पूरी तरह से पक चुके हैं, जिनको आज तोड़ा जा रहा है और हमने ठेके पे दे दिए। तो ठेकेदार से तो मैं आप लोगों को मिलाऊँगी, चलिए थोड़ी देर में। तो उससे पहले आप लोगों को दिखा देती हूँ हमारा मटर का खेत और साथ में मटर तोड़ने के लिए जो हमारे नेपाल कंट्री के भाई बहन, भाई बंधु पहुँचे हैं तो उनसे भी मिला देती हूँ कि किस तरह से ज्वारी लगी है। तो मेरे मायके की तरफ़ बोलते हैं ज्वारी और मेरे ससुराल की तरफ़ बोलते हैं क्या? <laughs> पता नहीं। हंस रहे वहाँ से। तो फ्रेंड्स इस तरह से काम मिलजुल कर करते हैं, यहाँ पे यही बोलते हैं और कुछ नहीं बोलते हैं। तो चलिए दिखा देती हूँ आप लोगों को बैक कैमरा करके। पहले तो ऐसे दिखा देती हूँ, ये देखिए पीछे किस तरह से तोड़े जा रहे हैं।
ये देखिए जी लग गई है ज्वारी पूरी पूरी मटर तोड़ने के लिए। गुड मॉर्निंग
तो ये देखिए जोरी जोरे ज़ोर लगे हैं सब लोग। कितने कितने किलो तोड़ दिया आप लोगों ने अभी तक? पाँच पाँच किलो?
हो गया होगा।
अच्छा ठीक है ठीक है शाबाश। कुछ पीछे लगे। ओ तेरी की बच्चा भी आ गया भाई आज तो बच्चा भी आ गया। बाबू? बाय नहीं हाय कर अभी तो। बाय बाद में करना जब वीडियो का एंड होगा ठीक है? तो ये देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को दिखा देती हूँ यहाँ शुरू से ये हमारा खेत यहाँ से नीचे भी हमारा एक और खेत। तो ये जो खेत अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ ये है सारोदैन वाला ऑर्चर्ड। तो आप लोगों को पता है कि खेतों के नाम होते हैं हर जगह, जैसे गाँव के नाम होते हैं वैसे खेतों के भी नाम होते हैं। तो ये हमारा सारोदैन वाला ऑर्चर्ड है, यहाँ से ऊपर है थंग सारो, ये है लो सारो <laughs> इंग्लिश में बोल दिया, यानी कि यन सारो और थंग सारो, इस तरह से नाम होते हैं। तो ये देखिए मटर, हरे हरे मटर, हाई क्वालिटी के मटर, ये देखिए वही खतरनाक, और आप लोगों तक पहुँचने वाले मार्केट में। ये भी तोड़ रहा है, हैं? आप भी तोड़ रहे हो? तोड़ रहे हो? ये तो खा रहा है अभी, इसने खाने पे अटैक दिया और मुँह पे लगा हुआ है इसके, है ना? <laughs> तो फ्रेंड्स इसके साथ ही आप लोगों को दिखा देती हूँ सेबों के पेड़ भी। तो ये सेबों के पेड़ों की छाया में मटरों को तोड़ने का काम किया जा रहा है हमारे नेपाल कंट्री के भाई बहनों द्वारा। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ज़्यादा लगे हुए हैं ना मटर, बढ़िया लगे ना?
हाँ बढ़िया है।
हाँ
थोड़ा थोड़ा बढ़िया है ज़्यादा तो नहीं।
ज़्यादा नहीं है, ऐसे मत बोलो भाई। <laughs> क्यों है थोड़ा थोड़ा बढ़िया। और मौसम की बात करूं तो आज हमारी सांगला वैली का मौसम देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत धूप लगी हुई है। पिछले कल बारिश हो गई थी हल्की हल्की, लेकिन आज इतनी चिलकती हुई धूप लगी है और किन्नर कैलाश की वादियां भी चमक रही है। तो दिखाती हूँ आप लोगों को, थोड़ी थोड़ी फ्रेश स्नोफॉल हो गई थी किन्नर कैलाश की हसीन वादियों में जब बारिश हुई थी। आप लोगों को पता है पहाड़ों का मौसम ऐसे होता है, ठंडा ठंडा कूल कूल, हल्की सी बारिश हुई नहीं कि पहाड़ियों पर बर्फबारी हो गई। तो करवाती हूँ दर्शन आप लोगों को।
तो ये देखिए जी किन्नर कैलाश के दुर्लभ दर्शन आप लोग कर सकते हैं सांगला वैली की हसीन वादियों में।
तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हल्की हल्की स्नोफॉल।
और बादलों की बात करूँ तो थोड़े थोड़े सफ़ेद रंग के बादल आप लोगों को दिखाई पड़ रहे हैं और इसके साथ ही सूर्य देव जी, जो आज बहुत ही भयानक रूप से निकले हैं, गर्मी का मौसम बना हुआ है।
तो चलिए इसके साथ साथ आप लोगों को हमारे ठेकेदार जी से भी मिला देते हैं कि कौन हमारे मटर को ले जा रहे हैं। वैसे टेंशन फ्री हो जाना ठीक रहता है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे राउंड पे ही अपना यहाँ ठेका दे दिया है मटर का। ना तुड़वाने की झंझट, ना ढुलवाने की झंझट, बस ठेके पे दे के अपने फ्री हो जाओ मज़े से, और यही बेस्ट रहता है। सेबों का भी हमारे ज़्यादातर यही रहता है कि हम लोग ठेके पे सेब दे देते हैं और अपने आप टेंशन फ्री हो जाते हैं। <laughs> तो ऐसे ही रहना चाहिए, वैसे नहीं तो खुद पूरा दिन कौन साथ में रहे ये भी रहता है तो इसलिए ये सब हमने इसलिए किया, पूरा सोच समझ के।
तो इनको बोलते हैं फलियाँ, ये देखिए हरी हरी फलियाँ। तो इनको ज़रा टेस्ट करके भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि कितने मीठे होते हैं दाने, एकदम भरे परे दाने हैं इसमें, पूरी पूरी फलियाँ पूरी भरी हुई है, ज़रा भी बीच में खाली नहीं है।
तो फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को बताऊँगी खा के भी मटर की कितने मीठे हैं हमारी सांगला वैली के मटर। ये देखिए, पूरी भरी भरी फलियाँ हैं, एक भी मटर का दाना ऐसा नहीं है कि कम है इसमें, तो पूरी फली भर के हैं और एक एक फली में दस दस दाने लगे हैं। वाओ, बहुत ही मीठे हैं। तो एक किलो मैं भी तोड़ के ही जाती हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप लोगों को दिखा देती हूँ खेत, हमारे मटरों के खेत, सारों दिन वाले ऑर्चर्ड में जो खेत है।
तो ये देखिए जी, आप लोग देख सकते हैं भर भर के मटर बहुत ज़्यादा लगे हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे, ऐसा मन करता है कि एक एक किलो खा जाएँ खेत में बैठ के। तो इस तरह से ये तीन बड़े बड़े खेतों में हमारे यहाँ पे मटर है। बाकी इससे ऊपर भी हमारा ऑर्चर्ड है पाटोदैन में और साथ में खालडारिंग में, तो दो ऑर्चर्ड और है और उसके साथ ही एक रोड के साथ हमारे घर के साथ ऑर्चर्ड है, वहाँ पर भी मटर हैं। तो इस तरह से ये मटर का सीजन स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये है सांगला वैली के नालंदा ऑर्चर्ड में तोड़े जा रहे मटर, जो बहुत ही मीठे हैं और बहुत जल्द आप लोगों तक पहुंचाए जाएँगे। आज रात को ही लोड कर दिए जाएँगे। और हमारे पहाड़ों में मटर सीजन का जो टाइम रहता है वो रहता है मई लास्ट से स्टार्ट होता है, जून जुलाई लास्ट में ख़त्म होता है। तो नीचे नीचे एरियाज़ में सर्दियों को होते हैं, हमारे गर्मियों को होते हैं। तो फ्रेंड्स, पहाड़ों के जो मटर होते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा मीठे मीठे बोलने का मतलब ये नहीं है कि ये मीठे होते हैं चीनी की तरह, यानी कि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है इनका। चाहे पुलाव बना लो, चाहे सब्जी बना लो, चाहे मटर पनीर बना बना लो, तो इस तरह से ये मीठे होते हैं, ये बोलने का मेरा मतलब है। और पहाड़ों में सब जगह सीजन चल चुका है मीठे मीठे मटर का। तो फ्रेंड्स, अब आप लोगों को मिला देती हूँ हमारे ठेकेदार जी से, जो मेरे हस्बैंड के साथ, ये देखिए।
नमस्कार जी।
ऐसा बोलो अच्छे।
क्या बोल रहे?
हाँ चलो।
हमारे ठेकेदार है आप क्या बोल रहे हैं आप?
अच्छे।
बताओ तो क्या बोल रही है? ये?
भगवान अच्छे।
है? है?
दस साल के लिए एक डील हो गया है।
किस चीज़ किस बात की डील?
मटर की डील।
अच्छा अच्छा। तो फ्रेंड्स ये हमारे ठेकेदार है राजू ठेकेदार जिनको हमने दिए हैं मटर और मेरे हस्बैंड अभी ऑर्चर्ड बताने के लिए यहाँ पे आए थे। इसके साथ साथ अगर सेबों की फ़सल के बारे में आप लोगों को बताऊँ तो वही सेबों की फ़सल भी इस बार बहुत अच्छी है हमारी। ये देखिए, अब तो सेब बहुत ज़्यादा दिखने शुरू हो गए हैं और आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि ठेके पे मटर देने से हमारी टेंशन फ्री हो जाती है। ना हमारे को अब तोड़ाने की टेंशन रहती है, ना ढुलाने की और ना मार्केट तक ले जाने की। तो हमने खेतों से इसको बोलते हैं कि राउंड ठेका कर दिया है। राउंड में हमने मटर दे दिए। उसी तरह से सेबों का भी हमारे यहाँ पे ठेका रहता है। अगर कोई लेना चाहते हो तो ठेके पे हम लोग दे देते हैं अपने खेतों के जो भी फ्रूट, सब्ज़ियाँ जो भी होती है तो हमें तोड़ने की टेंशन नहीं रहती है। तो आप लोग देख सकते हैं इस बार हमारे सेबों की फ़सल भी बहुत अच्छी है। तो आप लोग सितंबर, अक्टूबर में आइए और हमारे सेबों का सीज़न लगाइए। <laughs> तो है ना खूबसूरत बात? वाओ! इसी के साथ ही आज की वीडियो यहीं तक रखती हूँ। तो उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय ऑल।